Hello everyone, online education track में फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में आज का इतिहास यानी कि 21 मई को इतिहास में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं 21 मई 1881। देखिए इस दिन US nation lawn tennis association की स्थापना हुई थी। तो याद रखिएगा US nation lawn tennis association की स्थापना 1881 में हुई थी, 21 मई को 1881 में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है 21 मई 1922 अमेरिकी न्यायाधीश जेम्स लोपेज वॉटसन का जन्म हुआ था। तो याद रखिएगा 21 मई 1922 में जेम्स लोपेज वॉटसन का जन्म हुआ था और ये अमेरिकी न्यायाधीश थे। आगे बढ़ते हैं 21 मई 1931 भारत के प्रसिद्ध व्यंग्य रचनाकार शरद जोशी का जन्म हुआ था। कब हुआ था? 21 मई 1931 में। नेक्स्ट है 21 मई 1960 देखिए इस दिन गामा पहलवान का निधन हुआ था। इनको रुस्तम ए जमा पहलवान के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट है 21 मई 1970 यूएसएसआर ने 1970 में न्यूक्लियर टेस्ट किया था। आज के दिन यानी कि 21 मई सन 1970 में यूएसएसआर ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था। यूएसएसआर की full form union of Soviet socialist republics होती है। आगे बढ़ते हैं 21 मई 1971 देखिए इस दिन मशहूर निर्देशक स्क्रिप्ट लेखक आदित्य चोपड़ा का जन्म हुआ था। तो याद रखिएगा 21 मई सन 1971 में आदित्य चोपड़े का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है 21 मई 1991 देखिए इस दिन भारत के नौवें प्रधानमंत्री राजीव गांधी का निधन हुआ था। तो कब हुआ था? 21 मई 1991 में, और ये भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के पुत्र थे। आगे चलते हैं 21 मई 1994 देखिए इस दिन दक्षिणी यमन द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे में उत्तरी यमन से अलग होने की घोषणा की थी। मतलब 21 मई उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिणी यमन उत्तरी यमन से अलग हो गया था। आगे है 21 मई 1996 प्रसिद्ध शीतल पेय कंपनी पेप्सी ने उन्नीस सौ छियानवे में विश्व में पहली बार अंतरिक्ष में विज्ञापन फिल्म बनाने की घोषणा की थी। तो 21 मई सन उन्नीस सौ छियानवे में अंतरिक्ष में विज्ञापन फिल्म बनाने की घोषणा की थी कंपनी पेप्सी ने। नेक्स्ट है 21 मई 1998 बत्तीस वर्षों तक लगातार इंडोनेशिया पर शासन करने वाले राष्ट्रपति सुहार्तो का आज के दिन त्यागपत्र दिया था। कब दिया था? 21 मई 1998 में। देखिए जो सुहार्तो थे इन्होंने 32 वर्ष तक लगातार इंडोनेशिया पर शासन किया था, मतलब इंडोनेशिया के राष्ट्रपति बने रहे थे 32 वर्षों तक।
आगे चलते हैं 21 मई 2003 विश्व के 190 से भी अधिक देशों ने तंबाकू के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय संधि को जिनेवा में मंजूरी दी थी। तो 21 मई 2003 में अंतर्राष्ट्रीय संधि को मंजूरी दी थी जो कि तंबाकू के खिलाफ थी। अब हम देखेंगे कि 21 मई को हर साल कौन सा महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है। तो देखिए 21 मई को हर साल आतंकवाद विरोध या बलिदान दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा 21 मई को आतंकवाद विरोध या फिर बलिदान दिवस मनाया जाता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.